जय हिंद दोस्तों, Hp General Knowledge 53 की HP super 20 series number 11 में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। ये सीरीज जो है Himachal Pradesh police exam, Himachal Pradesh junior office assistant, Himachal Pradesh panchayat secretary और हिमाचल प्रदेश में आयोजित होने वाली किसी भी परीक्षा के लिए उपयोगी है, क्योंकि इसमें हम डिस्कस करते हैं Current Affair, General Knowledge, Himachal Pradesh का General Knowledge, General Science, Hindi, English और Math. इससे पहले 10 सीरीज जो है हम अपलोड कर चुके हैं, जिनका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और इस वीडियो की जो पीडीएफ है आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अब देर ना करते हुए चलते हैं वीडियो की तरफ। वीडियो में पहला प्रश्न जो है वो Current Affair से संबंधित प्रश्न है। प्रश्न है, भारतीय मूल की कौन सी महिला हाल ही में नासा की कार्यकारी प्रमुख बनी है? ऑप्शन है अनीता कांत, रश्मि देशपांडे, भव्य लाल या फिर निशा त्रिपाठी। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी, भव्य लाल। भारतीय मूल की इंजीनियर भव्य लाल जो है अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा का कार्यकारी प्रमुख जो है इनको बनाया गया है और भव्य जो है अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडेन जो है उनकी टीम का हिस्सा है और ये एजेंसी में जो है वो परिवर्तन का कार्य जो है देख रही हैं। इससे पहले institute for defence analysis, science and technology policy institute के रिसर्च स्टाफ में भी ये काम कर चुकी हैं। तो अब इनको बनाया गया है नासा की कार्यकारी प्रमुख। अगला प्रश्न भी Current Affair से संबंधित है। प्रश्न है, कौन व्यक्ति हाल ही में एशिया क्रिकेट परिषद के सबसे युवा अध्यक्ष बने हैं? ऑप्शन है मुरली कार्तिक, राकेश जेटली, जय शाह या फिर आशीष नेहरा। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी, जय शाह जो है वो बीसीसीआई के सचिव हैं और इनको अब जो है एशियाई क्रिकेट परिषद का अध्यक्ष चुना गया है। वह बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के प्रमुख जो नजमुल हसन है उनकी जगह लेंगे और ये मात्र जो हैं 32 साल के हैं। अगला प्रश्न है जनरल नॉलेज से संबंधित प्रश्न है। प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन था जिसमें पहली बार किसी भारतीय महिला ने अध्यक्षता की थी? ऑप्शन है 1925, 1929, 1931 या फिर 1917। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए, 1925 के अधिवेशन जो कि कानपुर में हुआ था उसकी अध्यक्षता पहली बार किसी भारतीय महिला ने की थी और वो भारतीय महिला कौन थी? तो वो थी सरोजनी नायडू। उनके द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई थी। भारतीय महिला की अध्यक्षता में होने वाला यह पहला अधिवेशन था। इससे पहले भी महिला कांग्रेस के अधिवेशनों की अध्यक्षता कर चुकी हैं, परंतु वो की गई थी 1917 में और वो किया गया था एनी बेसेंट के द्वारा वो की गई थी और वो कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष भी हैं। प्रश्न ये भी आ सकता है कि कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो पहली महिला अध्यक्ष जो थी वो एनी बेसेंट थी और भारतीय महिला की बात करें तो वो थी सरोजनी नायडू।
अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगले प्रश्न में पूछा गया है, भारत में पंचायती राज व्यवस्थाओं का शुभारंभ 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को किया गया, तत्कालीन प्रधानमंत्री कौन थे? तो ऑप्शन है राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री या फिर राजा राममोहन राय। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर से पंचायती राज व्यवस्थाओं का जो है शुभारंभ किया था। राजस्थान पहला राज्य है जहां सर्वप्रथम पूरे राज्य में पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत की गई थी। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? ऑप्शन है जम्मू कश्मीर, अंडमान निकोबार, मध्य प्रदेश या फिर Himachal Pradesh. तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए। भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान जो है जम्मू कश्मीर के लेह में है। प्रश्न में उसका नाम भी पूछा जा सकता है, तो उसका नाम है हिमीस। और ये कितने किलोमीटर स्क्वायर में फैला है? तो ये 3550 किलोमीटर स्क्वायर एरिया में जो है वो फैला हुआ हुआ है। बात करें सबसे छोटे की, तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में साउथ बटन नाम का है, जिसकी क्षेत्रफल है 0.03 किलोमीटर स्क्वायर में वो फैला हुआ है और सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है। अगला प्रश्न है, चौरी चौरा कांड कब हुआ था? ऑप्शन है 5 जनवरी 1922, 15 फरवरी 1922, 5 फरवरी 1922 या फिर 4 जनवरी 1921। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी, 5 फरवरी 1922 को उत्तर प्रदेश के जिला गोरखपुर में ये हुआ था और चौरी चौरा नामक एक जगह थी, वहां पर ये हुआ था। हुआ इसमें यह था कि आंदोलनकारियों ने, उग्र आंदोलनकारियों ने जो था पुलिस थाने में जो 22 सिपाही थे उनको आग लगा दी थी और इसमें सभी के सभी पुलिस वाले जो थे मारे गए थे। और इस आंदोलन से दुखी होकर महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन जो था वो वापस ले लिया था। प्रश्न काफी बार पूछा जाता है कि महात्मा गांधी ने किस घटना से क्षुब्ध होकर जो असहयोग आंदोलन है वो वापस किया था या फिर स्थगित कर दिया था। तो इसका सही जवाब होगा चौरी चौरा। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगले प्रश्न में पूछा गया है, Himachal Pradesh से संबंधित प्रश्न है। प्रश्न है, एशिया का आड़ू का कटोरा किसे कहा जाता है? कुल्लू, सिरमौर, कांगड़ा या फिर मंडी। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी सिरमौर। सिरमौर को जो है एशिया का आड़ू का कटोरा कहा जाता है। और किस जगह को कहा जाता है? तो राजगढ़ को कहा जाता है। सिरमौर की राजगढ़ जगह है, वहां पर उसको आड़ू का कटोरा कहा जाता है। राजगढ़ में आड़ू आड़ू उगाने का जो श्रेय है वो डॉक्टर वाई एस परमार को जाता है। और जो पहला बागान था 1955 में यहाँ पर बागवानी विभाग ने लगाया था।
अब देखते हैं अगला प्रश्न, सुकेती जीवाश्म पार्क कहाँ पर है? ऑप्शन है सिरमौर, किन्नौर, कांगड़ा या फिर हमीरपुर। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए सिरमौर। सुकेती जीवाश्म पार्क जो है वो सिरमौर में है और यहाँ वास्तविक आकार के फाइबर ग्लास से बने जो है जानवरों के मॉडल को रखा गया है, जिनके जीवाश्म जो है प्रागैतिहासिक काल में वहाँ पर खोदे गए थे। और ये एशिया का अपनी तरह का पहला पार्क है जो जीवाश्म मिलने के वास्तविक स्थान पर बनाया गया है। और कहाँ पर है ये? तो मारकंडा नदी के तट पर है, सिरमौर में है। अगला प्रश्न है, Himachal Pradesh public service commission की स्थापना कब हुई थी? 25 अप्रैल उन्नीस सौ बहत्तर, 6 अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठानवे, 25 अप्रैल 1971 या फिर 15 जनवरी 1948। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए 25 अप्रैल, सॉरी 25 अप्रैल 1971 को जो है Himachal Pradesh public service commission की जो है स्थापना हुई थी। तो ये कैसे हुई थी? संविधान की धारा 315 से लेकर 323 तक के तहत हुई थी इसकी स्थापना। और स्थापना के समय यह निश्चित किया था कि इसमें जो होगा कम से कम चार सदस्य होंगे और एक जो है वो अध्यक्ष होगा। सभी सदस्य छः साल या फिर साठ साल की आयु तक जो है वो कार्य कर सकते हैं। बात करें इसके प्रथम अध्यक्ष की तो लेफ्टिनेंट जनरल के एस कटोच जो थे वो इसके प्रथम अध्यक्ष थे। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, Himachal Pradesh में प्रचलित एक प्रथा के अनुसार वधू गृह की ओर जाते हुए वर के मार्ग में पत्थर रख दिए जा-, जाते हैं और कन्या की सहेलियां जो हैं प्रश्नोत्तरी वाले गीत गाती हैं। किस समुदाय में यह प्रथा जो है वो प्रचलित है? ऑप्शन है खाशा, खम्पा, कोहली या फिर किन्नर। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन we, खम्पाओं में यह प्रथा जो है प्रचलित है कि जब भी दूल्हा जो है दुल्हन के घर जाता है तो दुल्हन की जो सहेलियां होती हैं रास्ते में पत्थर रख देती हैं और प्रश्नोत्तरी वाले गीत गाती हैं, जिनका उत्तर देने पर ही दूल्हे को आगे जाने दिया जाता है। अगला प्रश्न है, which is known as fool's gold, मूर्खों का सोना किसे कहा जाता है? जनरल साइंस से संबंधित प्रश्न है। ऑप्शन है पायराइट, डोलेमाइट, लाइमस्टोन या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए, लोह पायराइट, यानी कि आयरन पायराइट को जो है वो फूल्स गोल्ड कहा जाता है। और यह किस प्रयोग में आता है? तो ये सल्फ्यूरिक अम्ल बनाने में ये प्रयोग किया जाता है। बात करें हिमाचल की तो हिमाचल के तारा देवी शिमला के पास यह काफ़ी मात्रा में पाया जाता है।
अगला प्रश्न है, पीला रंग बनाने के लिए किन दो रंगों को आपस में मिलाया जाता है? ऑप्शन है लाल प्लस नीला, लाल प्लस हरा, नीला प्लस हरा या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी, लाल प्लस हरा जब मिलाया जाता है तो पीला रंग जो है वो बनता है। दो प्रायोगिक रंगों को मिलाकर बनने वाले रंगों को जो कहा जाता है वो द्वितीयक रंग कहा जाता है। जैसे पीला जो है द्वितीयक रंग है और जब दो रंग मिलकर श्वेत रंग बनाते हैं तो उन्हें जो है वो पूरक रंग कहा जाता है। अब देखते हैं अगला प्रश्न जनरल साइंस से संबंधित है ये भी। मानव शरीर में किस चीज के इकट्ठे होने से स्टोन या फिर पथरी नामक बीमारी होती है? ऑप्शन है formalin, acetic acid, calcium oxalate या फिर लैक्टिक एसिड। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी, कैल्शियम ऑक्सैलेट के गुर्दे में इकट्ठे होने से जो है वो पथरी नामक बीमारी जो है वो होती है। अब देखते हैं अगला प्रश्न। तो अगला प्रश्न है, निम्न का विलोम शब्द क्या होगा? हिंदी से संबंधित प्रश्न है और शब्द जो है वो है आलोक। आलोक का जो है विलोम शब्द ढूंढना है। तो आंसर है अंधकार, रात्रि, परलोक या फिर अज्ञात। तो इसका जो सही जवाब है आलोक का जो विलोम शब्द होगा वो अंधकार होगा। अगला प्रश्न है, वाक्यांश के लिए एक शब्द लिखो जिसका ज्ञान इंद्रियों द्वारा हो सके उसे क्या कहा जाता है? ऑप्शन है अगोचर, गोचर, स्वानुभूति या फिर अनुभूति। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन बी, जिसका ज्ञान जो इंद्रियों द्वारा हो सके उसे गोचर कहा जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न का अर्थ बताइए। चंदन की चुटकी भली गाड़ी भरा न काठ, इसका अर्थ क्या होगा? या इसका अर्थ ऑप्शन दिए हैं, उत्तम वस्तु थोड़ी भी अच्छी लगती है, थोड़े चंदन की अपेक्षा गाड़ी भर लकड़ी उपयुक्त है, या फिर एक गाड़ी लकड़ी महीनों ईंधन के रूप में काम आएगी, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ऑप्शन ए, उत्तम वस्तु थोड़ी भी अच्छी लगती है, यानी कि चंदन की चुटकी भली गाड़ी भराना काठ। अगला प्रश्न है, इंग्लिश से संबंधित प्रश्न है। प्रश्न है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से संबंधित है और जो वर्ड सब्स्टिट्यूशन दिए दिए गए हैं वो है मोनोगैमी, बाइगैमी, पॉलीगैमी, मैट्रिमनी और custom of having many wife, बहुपत्नी प्रथा को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है पॉलीगैमी। और बहुपति की बात करें तो उसे पॉलीएंड्री कहा जाता है। अगला प्रश्न है, इसमें ब्लैंक में जो है अप्रोप्रिएट प्रेपोजिशन भरनी है। तो जो दिए गई लाइन है वो है व्हाट डू यू मेक और जो ब्लैंक है ऑल थिंग्स, और प्रेपोजिशन जो दी गई है वो है विद, ऑफ, बाई या फिर फॉर। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा of. What do you make of all things.
अगला प्रश्न मैथमेटिक्स से संबंधित प्रश्न है और प्रश्न है, एक बिंदु P से समीर ने दक्षिण की ओर चलना प्रारंभ किया और 40 मीटर तक चला, फिर वह अपनी बाईं ओर मुड़ा और 30 मीटर चला, एक बिंदु पर पहुंचा। अब अपने मूल जगह से वह किस दिशा में है? ऑप्शन दिए हैं उत्तर पूर्व, दक्षिण पश्चिम, उत्तर पश्चिम या फिर दक्षिण पूर्व। तो इसका आंसर जो होगा, मान लिया कि ये उत्तर दिशा है और ये दक्षिण दिशा है, समीर ने दक्षिण की ओर चलना शुरू किया है और ये पूर्व दिशा है और ये पश्चिम दिशा है। समीर ने दक्षिण की ओर चलना शुरू किया है, ये 40 मीटर चला है और फिर वह अपने बाईं ओर मुड़ा, मतलब अपनी बाईं ओर मुड़ा तो वो इस तरफ मुड़ा है, तो इस तरफ मुड़कर वो 30 मीटर चला। तो अब वह किस दिशा में होगा? तो अब वो होगा उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम, वो होगा दक्षिण पूर्व दिशा में होगा। यहाँ जैसे होगा वो, तो वो दक्षिण पूर्व में हुआ। तो इसका सही जवाब जो होगा ऑप्शन डी होगा। अगला प्रश्न है, इसमें अगला अंक बताना है कि वह क्या होगा। तो दिए गए जो अंक हैं वो है सात, चौदह, बाईस, इकतीस, इकतालीस और अगला अंक जो है हमें ढूंढना है और ऑप्शन दिए हैं 52, 45, 56 या फिर 45। तो इसका जो सही जवाब होगा वो होगा 52। और ये कैसे होगा? क्योंकि यहाँ पर सात के बाद चौदह है, यानी कि इन्होंने सात में सात जमा किए हैं तो वो आ गया है चौदह, और उसके बाद इन्होंने इसमें आठ जमा किए हैं और वो आया है बाईस, उसके बाद उन्होंने नौ जमा किए हैं वो आया है इकतीस, उसके बाद दस जमा किए हैं वो आया है इकतालीस, और इकतालीस के बाद इस इसमें ग्यारह जमा होगा और वो आएगा बावन। तो बावन जो है इसका सही जवाब होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। इस तरह की और भी वीडियो पाने के लिए हमें लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। कहा भी गया है विद्यादान महादान। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप हमारे फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। एक बार फिर आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।